हस्ती हसावती जिन्द वीज सार्थक छे आपने पासे बिजाने आप्पा माटे धन दौलत न होय कोईने कई आप्पा निस्थितीमा न होये तो पन आपने सदाले माटे एक वस्तु दिवा माटे समर्थ छिए अने निरंतर पूनिय अने संतोस नो लाब लई सकिये छे ते वस्तु नो नाम छे प्रसन्न ता चो पोताना सभा मा प्रसन्न रहवानो गुण होये अने हस्वा मुश्कुरावानी आदत पाडि देवा मावे तो आप जहाँ पन रहेशो या प्रसन्न ता वैस्ता रहेशो तो जी कोई पन संपर्थ मावसे ते प्रसन्न औने प्रभावित्थैने जसे पोतानी त्रुप्ती औने संतोस पन प्रसन्न तानी मनो दसा पर निर्वड़ छे ये अनुमान साचू नती कि जे सुखी औने साधन सम्पन होई ते प्रसन रहे छे वस्तु स्थिती अना थी बिलकूल उल्टी छे जे प्रसन रहे छे ते सुखी औने साधन सम्पन बने छे रसनता विशुद्ध रूप्ती एक एवी मनोदसा छे जे पूर्ण रिते आंतरिक संस्कारों उपर निर्भर रहे छे गरीबीमा पण हस्ता अने मुस्केलियों वच्चे पण खुल्ला मन्थी हसनार असंखे वक्ती जोवा मडे छे तेना थी विप्रित एवी अगणित व्यक्तियों छे जेमनी पासे प्रचूर मात्रामा साधन संपनता छे छता तेमनी आखो नसो ताणायेली औने मुखाक्रूती सोक ग्रस्त रहे छे ग्रोधी, चिन्ताग्रस्त, असंतुष्ट अने उद्रिग्न रहू तेक प्रकानी मानसिक दूरबढता मात्रा छे जे अन्ता करणनी द्रश्टी ए पच्छात लोकोमाज मडे छे परिस्थितियो नहीं, मनो भुमेनू पच्छात पणू, आक्षुब्ध तानू कारण छे उद्धात अने संतुलित द्रश्टी कणवाडी व्यक्ती, हर परिस्थितिमा हस्ती हसावती रहे छे ते वो जाने छे के मानौ जिवन सुविधाओ, असुविधाओ, अनूकुर्थाओ, प्रतिकुर्थाओनाा, ताना, वुराण धी वणा एलू छे संसार मा अत्यार्शूती एक पण व्यक्ती एवी नथी जन्मी जेने केवड सुविधाओ अने अनुकुडताओ ज मड़ी होई अने मुश्कीलेवनों सामनों न करो पड़े होई दरेकना जिवन मा केटलिक अनुगुडता रहे छे केटलिक प्रतिकुडता आपन रहे छे प्रस्न एटलोच छे के कौन कौने केटलू महत्वा आपे छे जे पोतानी प्रतुकुडताओ उपरज विचार करता रहे से तेमने ज महत्वा आपे तेमने प्रतित थसे के तेवो मात्र मुश्कुलियोज वडेज घेरायला चे तेथी तेमने दुखी रेव उपड़ से मुश्कुलियोणू निमित कारणाज जे पन प्रतित थसे तेना उपर जखीज राख से, क्रोतित रह से अथिक संपन लोकों नी साथे पोतानी तुलना कर से तो पोताना दूरभाग्यों उपर चीड चड़ से आस तरे पोतानी मनोभवी बनावी देनारा सदा एक सुब्द ज्वामा आव से पोताना सबामा चीडिया पणवावी जे से अने जारे पण आवसर मढ से तेरे पोतानी व्यथा के नाराज की व्यक्त करता पोतानी मानसिक अस्त व्यस्तता प्रगट करी रहा आशे तेना थी प्रतिकुड जने पोतानी अनुकुडता उपर विचार करवानों आरम कर्यो अने पोतानी तुलना पचाहत लोकों नी साथे करी तेने लाग से के आपने करोडों लोको करता सारा छीए आपनी पासे जे छे तेने माटे लाखों करोडों तल से छे आ तथियाने जे समझी ले से ते पोता आने सद भागी मान से अने संतोस न बहुच मोटो आधार प्राप्त करीले से सर्व सुविधाव कोने मड़ी छे जने दरेक सुविधा मड़े तेने देवता या भगवान कही सकाई प्रसन्न ता एक इस्वरिय वर्दान छे अने ते दरेक सु संस्क्रूत मनो भुमीनी रख्ती ने प्रचूर मात्रा मा उपलब्ध थाई सके छे जने सूब जोवा नियादत छे ते प्रिय दर्षी सर्वत्र आनंद मंगल जोसे इस्वर्णी अनुकंपा आने लोकोन इसदभावना उपर विश्वास राख से एवी दसामा हस्वा आने हसावा माटे तेना पासे घणू हसे परंदू जैन असूप चिन्तन नियादत छे बिजाना दोस दुर्गुण और पोताना आभाव अवरोध सोदभा नियादत छे जिय आज सोदमा लाग्या रहे छे तेने प्रतिकूर्त आओ देखाई छे तेने वधारी ने विचारे छे, तेने पोतानी चारे तरफ केवड दूस्ट्रता अने वीपन नताज देखासे तेवा लोगों एक शुब्दज रहू पड़े छे, तेवा गेर समझ, खिन नता अने उद्धुरिक नताज अनुभवता रहे से रोज तेमनी वाणी मा अने असंतोस तेमनी आक्रुती मा तपक तो रहे से इवी रिक्ति स्वयम दुखी रहे छे, अने पोताना संपर्क मावनार बिजाने पण दुखी करती रहे छे मनुष्य जिवन नी एक भारे विडम बना छे, किते स्रुष्टी नो मुकुट मनी अने संसार ना समस्त प्राणियों नितुलना मा अधीक संपन होवा छता पताने दुर्भाग्य ग्रस्त माने छे, अने दुखी रहे छे आ एकांगी मनो भमी अर्धांग पक्स घातना रोगी ना जेवी छे जन्वेक बाजुनु अर्धु शरीर तो काम करे छे, पन बिजी बाजु निर्बडता, रुग्णता अने पीडानी स्थिती बनी रहे छे आपने आपनी प्रतिकुडताओ विचार्त रही सु, तेना प्रमाण माज आपनो रोश अने विक्षोभ वधारी देशु आपने क्रोती, रिसाईला असंतुष्ट अने क्षूब्द न रहे हुँ जोईये आना थी मगज मा नवी विक्रुत्यो उत्पन थाई छे अने वधारो थया करे छे आग जहासे त्या सडगाव से असंतोष्ट जहासे त्या विक्षोभ प्यदा कर से अने तेना थी समग्र मानसिक बन्धारन हच मची उट से चीडियो मानस एक प्रकान नो पागलत छे दुखी, निरास अने चिन्तित रहनार ने चसकेल अने मुर्खावनी पंक्ती मा बैसाडी देवासे एवी व्यक्ती पोतानाश दूर्गोणो थी पोतानी जातने बाडती अने नबडी पाडती रहे छे अने अनेक सार्णीरिक तता मानसिक रोगोथी ग्रस्त बनी घोर असांती नी उद्ध्विग्न जिन्दगी जीवे छे हस्ता रेवो एए एक देवी गुण छे जेना उपर अमीरोनी सुविधावो निवच्छावर करी सकाई छे हस्वानी टेव चितने हलकू बनावे छे अने सरीर ने निरोगी दिर्ग चिवी अने सुन्दर बनाव वानी सुविधावत पन करे छे पोतानो सोथी मोटो उपफार एज होई सके जे प्रसंद रही स्मीत, मलकाट अने हाश्चनी आदतने सुभावनू अंग बनावी सके आ व्यक्तिने आकर्सक बनावनारो बहु मुल्य गुण छे खीलेला फूलनी आसपास जे रिते पतंगिया अने मदमाख्यो गुण जिया करे छे तेवी जरिते हस्ता हसावता माणसनी पासे रहता माणसो अनायास आकर्सित प्रभवित थयाज करे छे प्रसंद तानी जरूर सर्वने छे हस्वानो आनंद हर कोई लेवा इच्छे छे स्मीत, मलकाट थी फेलावतु संदर्या हर कोई ने गमे छे आ प्रकान्नी आकरूती अने प्रकरूती जे कोई नी पण जुवा माँ आवे छे तेना तरफ लोखो खेंचाईने आवे छे मिठाई खरिद नारा कंदोयनी दुखाने पौँचे छे हर्स अने उल्लास नी प्रसनता अने मलकाटनी भुख हर कोईने प्रसंण चीत मनुष्यनी पासे खेंचीलावे छे तेना मित्रों समर्थको अने प्रसंचको अने सहयोगियों नी कमी नथी होती आपने सर्वता निर्धन अने अक्षम होवा छता बिजाने निरंतर बहु मुल्य भेटापी सक्किये छे ते प्रसनतानी अभिव्यक्तीज छे चंदन पोतानी चारे तरफ सुगंध औने पुस्प पोतानी आसपास सोभा तता सुंदर्य फेलावे छे हस्मुक औने प्रसन चीत मनुश्या पोताना नजिगना वातावरण मा परिवार औने परिजितों मा हर्स उल्लासनी लहरो पुत्पन करतो रहे छे संसार मा दूख गणू छे दुखियोंनी कमी नती रोता औने रोडावता मानासोनी भीड लागी छे खीजावा औने खीजोवा वाडानी संख्या आगणिच छे सोध त्योंनी करवा मा आवे छे जी हस्वा हसावानी विप्यूतियों वेंस्ता पोतानी आंत्रिक समर्थता औने मान्सिक प्रोठतानों परिचै दैई सके एवा लोकोज संसार मा आनंदनी अभी वृत्ती करी सके तेमनूज अनुदान नजिकना लोगोनी रदै कड़ी ने खिलवी सके मुश्किलियों पोताना पुरुसार्थी हल थाई छे पण बीजाने उल्लास औने उच्छा प्रदान करी ने आपणे कोईनू पणचित हलकू करी सकिये छे अने निरास सिवनमा आसाना नवा किरणो फेलावी सकिये छे हसवू एक दैवी गुण छे हसावू एक उतक्रुष्ट तर्नो उपकार छे मलका तो चेरो भले काडो कदुरूकू होई पण अती सुन्दर लाट छे प्रसन्नता एक आदत छे जे थोड़ा समयना निरंतर अभ्यस्थी पोतानी अंदर पेदा करी सकाई छे पोतानी सुविधहवने जुओ अने प्रसन्न रहो सूभ अने प्रिय जुओ पुझ्जवड भविश्यनी कल्पना करो सद भावना अने सत प्रवुत्तियोंनु चिन्तन करी आपने हस्वा माटे प्रसन्न रहवा माटे बधूज मरसे जो आपने हस्वा हसावानु जीवन जीवी सकिये तो समझो के आपने एक साचा कलाकार जेवी मंगल मैी सफडता अने उल्लास भरी उपलब्धी प्रात करी लिदी झाल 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 क्हीं कैंट चे जीवी जेवी झाल